क्या आपको अपने काम को टालने की आदत है क्या आप हमेशा ठाका हुआ फिल करते हैं और क्या आप डिप्रेस और अनैप्पी फिल करते हैं तो ये वीडियो लास तक देखते रहे हैं एटिट्यूड इवरिधिंग एस बुक के ओथर जेफ केलर हैं जो कि अमरीका के एक जाने मने मोटिविशनल स्पीकर और बेस सेलिंग ओथर हैं जेफ कहते हैं एक सक्सेसफुल और मीनिंगफुल जिंदगी कर रास्ता आपके एटिट्यूड से होकर गुजरता है और आपका एटिट्यूड आपके कंट्रोल में है इसका मतलब अपने एटिट्यूड में थोड़ा सा चैनला कर आप अपनी लाइफ पूरी तरह से ट्रांसफॉर्म कर सकते हैं तो आईए इस एक बहतर एक्जांबल से समझते हैं एटिट्यूड मतलब आपको दुनिया को देखने का न वो असमें भी कुछ ना कुछ नेगेटिव ढोनी लेंगे एक्जांपल राम और शाम दो दोस्ते राम लाइफ को एक पॉजिटिव एडिट्यूड से देखता था वहीं शाम नेगेटिविटी से भरा हुआ था जहां कोई भी काम करने से पहले राम कहता था I can मैं यहीं कर स सकता जहां राम सॉलिशन पर फोकस करता था वहीं शाम प्रॉब्लम में ही उल्जारा जाता था जहां राम दूसरों में अच्छा ही दिखता था वहीं शाम बुराई जहां राम उपरवाले के शुक्रिया करता था वहीं शाम शिकायत करता दोस्तों मैं आपको ऐसे और भी आते थे और 1980 में उन्होंने लॉय स्कूल से ग्रेजवेशन की डिग्री भासिल कर ली सब कुछ उनके प्लैन के अक्वार्डिंग हो रहा था। लॉय स्कूल में उन्हें अपनी क्लास्में डॉलॉरेस से प्यार हो गया और उन्होंने उससे शादी कर ली। जेफ को लग रहा था कि वो एक सक्सेस्फुल और मीनिफुल जिन्दगी के रास्ते पे हैं लेकिन लॉप प्रेक्टिस करने की कुछ साल बाद उन्हें ये रिलाइज हुआ ये करियर उतना भी अच्छा नहीं जितना उन्होंने सोचा था वो अपनी वर्क लाइफ से बहुत मौने माली परशानी और हैपनिस के सवा कुछ तो होगा एक राज जब जब जफ की सब बैट के सोच रहे थे तब ही उन्होंने टीवी पे एक एड़ देखा Mental Bank Mental Bank basically एक Home Study Program था जिसमें ही बताया गया था कि हमें लाइफ में जो कुछ में मिलता है वो और कुछ नहीं बल्के हमारे सबकॉंशिस बलीव होते हैं जैसा ही जफ ने टीवी पे एड़ देखा उन्हें लगा बस यही है जो मेरी मदद कर सकता है उन्होंने फॉरर अपना Create Card निकाला और ये प्रोग्राम और्डर कर दिया और ये राज जफ की जदनगी में टर्निंग पॉइंट्स आभी थुई कुछ दिन बाद जब मेंटल बैंक उनके घर पर डिलिवर हुआ तब जैफ ही सेखने के लिए बहुत एक्साइटेड थे कि कैसे हमारे थॉट्स हमारे क्वालिटी ओफ लाइफ डिटिर्माइन करते हैं क्योंकि इससे पहले उन्होंने ऐसा कुछ कभी नी सुना था को छोड़के एक पॉजिटिव एटिटूड अपनाया उन्हें अपनी लाइफ में चौका दने वर डिजल्ट दिखने लगे और अब उन्होंने वो गोल्स हचीफ करना शुरू कर दिया जो शायद उन्होंने कभी सोचा भी नहीं था अब लॉयर के साथ साथ जेफ वार टायम मोटिवेशनल स्पीच भी देने लगे और 1992 में उन्होंने अपनी जॉब कुट करके फुल टायम ऐजा मोटिवेशनल स्पीकर वर्ग करना शुरू कर दिया जिसने उन्होंने बहुत सकस्स दिल आई और इसके बाद जेफ को कभी अपना काम काम जैसा नहीं लगा वो जब भी अपनी स्पीच के तियारी करते या कोई मोटिवेशनल आर्टिकल लिखते तो उन्हें ऐसा लगता जैसे वो यही करने के लिए बने है जेफ की लाइफ में इतना बड़ा चेंज कभी नहीं आता अगर वो एटिटूट की पावर को नहीं समझते इस बुक को लिखनी से पहले जेफ ने सकस्स और हीमन बहीवियर में 20 साल लिसर्च की है और इस दुरान उन्होंने सेकनों बुक्स और आर्टिकल पढ़ ला ले कि क्यों कुछ लोग सकस्स एचीव करते हैं और कुछ के हाट डिसपॉइंट्मेंट की सिवा कुछ नहीं लगता इस वीडियो में मैं आपको इस बुक के सभी की एडियाज टीपली एक्स्पेंट करूंगा और मेरा ये वादा है आपसे कि अगर आप इस वीडियो को पूरा देखके इसमें बताई बातें 20% भी अपलाई करते हैं तो आपको भी अपनी लाइफ में चौका देने वालन रिजल्ट दिखेंगे हम सभी अपनी जिंदगी की शुरुआत एक क्लीन मेंटल विंडो से करते हैं एक बच्चा जब भी चलना सीखता है और वो गिर जाता है तब वो क्या करता है मैं आपको बताता हूँ वो क्या नहीं करता वो कार्पेट को ब्लेम नहीं करता वो अपने माबाब की तरफ होंगे नहीं उठाता कि उन्होंने उसे गलत इंस्ट्रक्शन दिये वो कुईट नहीं करता वो मुसकराता है और फिर से खड़ा होता है और वो तब तक ऐसा करता है जब तक वो चलना न सीख जाए उसकी mental window बिल्कुल clear होती है उसे लगता है जैसे कुछ भी impossible नहीं लेकिन जैसा हम सब जानते हैं एक ऐसा time आता है जब life हमारी mental window पे dirt यानि गंदगी फिकने शुरू कर देती है हमारी mental window गंदी होने लगती है जह हमें कुछ कम नमबर लाने की वज़ाज से criticize किया जाता है हमारी mental window गंदी होने लगती है जह हमें एक दूसरे से compare किया जाता है हमारी mental window गंदी होने लगती है जह हमें life में disappointment और rejection मिलता है और इन सब वजहों से हम खुद पे बिलीव और एक positive attitude कहीं खो देते हैं अगर आप अपनी mentor window के लिए नहीं करेंगे तो ऐसा होने के बहुत chances हैं कि आप अपनी जिन्दगी negativity और frustration गुजार देंगे और इसकी वजह से आप अपनी जिन्दगी कभी खुल के नहीं जी पाएंगे लेकिन एक रास्ता है जेफ कहते हैं you always have a choice आपके पास जिन्दगी जीने के दो रास्ते होते हैं positive attitude और negative attitude या तो आप अपनी पूरी जिन्दगी आपके पास जो नहीं है उसी करोना गाते गुजार दीजे या एक positive attitude रखके आज आपके पास जो नहीं है उसके लिए काम करिए और ऐसे आपको वो सब मिलेगा जो आप चाहते हैं मैं जानता हूँ आप सोच रहाँगे ये सब कहना बहुत आसान है करना नहीं तो चलिए मैं आपको एक छोटी सी स्टोरी सुनाता हूँ ये कहानी है डॉक्टर विक्टर फ्रेंकल की जिन्होंने इस दुनिया में ही नर्ग देखा हिटलर की नाजी सरकार ने यहुदियों पे बहुत जुम ढ़ाएं और जुम भी ऐसे जिन हम और आप सोच भी नहीं सकते डॉक्टर फ्रेंकल एक अमरीकी सैकेट्रिस थे इसलिए उन्हें भी बंदी बनाए गया सिर्फ एक बहन को छोड़के उनका पुरे परिवार, माबाब, भाई, बहन और उनकी पतनी इस दौरान मारे गए क्या ऐसे हालात में कोई इंसान अपना एटिटूट कंट्रूल कर सकता है अगर आप यह सवाल डॉक्टर फ्रेंकल से बुचते तो वो कहते हैं, डॉक्टर फ्रेंकल ने सिर्फ नाजी डेथ कैम में सर्वाई भी नहीं किया बलकि लाखों लोगों को अपनी बुक, मैंस सर्च फर मिनिंग से इंस्पायर भी किया अब अगर डॉक्टर फ्रेंकल जैसे लोग ऐसे हालात में भी एक पॉजिटिव एटिटूड रुक्के लाखों लोगों को इंस्पायर कर सकते हैं, तो फिर इसके आगे हमारी और आपकी प्रावलम क्या है इसलिए ओथर कहते हैं, attitude is everything, मतलब आपका दुनिया को दिखने का नजर्या ही सब कुछ है कि ये idea number two, you are a human magnet, whether you think you can or you think you can't, you are right, Henry Ford इसका मतलब अगर आप सोचते हैं, आप कर सकते हैं, या फिर आप सोचते हैं कि आप नहीं कर सकते, आप सही हैं क्योंकि जैसे आपके believe होते हैं, आपको result भी वैसा ही मिलता है तो आखिर success का रास क्या है, क्योंकि कुछ लोग बहुत successful हो जाते हैं, और कुछ अपने failure से ही बाहर नहीं आपाते है author ने key to success को six word में define किया है, और आपको जान कि यह हिरानी होगी, कि यह six word जब को successful बनाते हैं, वही six word आपको failure के दल्दल में ही डाल देते हैं तो यह रहे है वो six word, we became what we think about, मतलब हम वही बन जाते हैं, जैसा हम खुद के बारे में सोचते हैं अगर आप अपने किसी goal के बारे में लगतार सोचते हैं, तो ऐसा होने के बहुत chances हैं कि आप उसे achieve करने के लिए खदम आगे बढ़ाएंगे माल लिजी एक आदमी है जिसका नाम fred है, fred सोचता है कि वो हर साल 30,000 डॉलर कमा सकता है तो वो एक human magnet की तरह उन सारी opportunities और रास्तों को ढून लेगा जिससे वो 30,000 डॉलर कमा सके अब क्या हो अगर fred सोचे उसे अपनी family needs पूरी करने के लिए 50,000 डॉलर कमाना चाहिए क्या वो 50,000 डॉलर कमा पाएगा ये डिपेंड करता है कि fred को खुद पे कितना भरोसा है ऐसा होने के बहुत chances हैं कि fred 50,000 डॉलर कमा सकता है लेकिन अगर उसे खुद पे इतना भरोसा नहीं होगा कि वो कमा सकता है तो वो कभी नहीं कमा पाएगा इसके बज़ाए अगर fred खुद पे भरोसा करे और ये सोचे कि उसके लिए कुछ भी impossible नहीं तो वो एक ना एक दिन 50,000 डॉलर ज़रूर कमा लेगा एक रिसर्च के दोरां अल नाइट अंगल जो की ग्रेट सक्सेस राइटर थे उन्होंने ये पाया कि दुनिया भर के सभी महान राइटर, फिलोसिफर और रिलिजियस लीडर इस बात पे एगरी करते हैं कि हमारे थौट सी हमारे अक्शन रिटर्माइन करते हैं मतलब अगर आप खुद पे भरोसा और एक ऐसा mindset रखिए कि आपके लिए कुछ भी impossible नहीं तो सच में आपके लिए कुछ भी impossible नहीं attitude versus action मैंने अभी तक इस वीडियो में attitude, thinking और belief के बारे में बहुत बाता की हैं और आप कहीं न कहीं जरूर सोच रहे होंगे कि भाई action कहा हैं क्योंकि जब तक हम action नहीं लेंगे हम अपने कोई भी goal achieve नहीं कर सकते लेकिन आपको ये बात याद रखनी होगी कि हमारे thoughts सी हमारे action determine करते हैं मतलब अगर आप अपने सफर की शुरुआत ही एक negative attitude, एक negative thinking से करेंगे तो फिर आप बस वहीं तक आगे बढ़ पाएंगे जहां तक आपको रास्ते में कोई failure नहीं आता इसके बजाए अगर आप अपने शुरुआत एक positive attitude, एक positive thinking से करेंगे तो फिर आपके रास्ते में कितने भी failure आएं, वह आपका कुछ बिगार नहीं सकते क्योंकि दोस्तों failure बस एक speak bigger की तरह होता है, जो हमारे सपनों के रास्ते में आके हमें टेस्ट करता है और अगर हमारा एक positive attitude नहीं होगा, तो यही speed bigger हमें पहाड जैसा लगने लगेगा और हम इसे cross करने के बजाए वहें quit कर देंगे इसलिए जब भी अपनी life में आपको शन्याय स्टाट करिए, तो यह बात याद रखिएगा कि failure बस हमें टेस्क करने के लिए, और यह देखने के लिए आता है कि हमें अपने सपनों को पाने की कितनी चाहत है तो आखिर हम अपनी thinking कैसे बदल सकते हैं, जिससे हमारी life mentally, physically और financially peaceful हो author ने इन दो simple step में बताया है, कि हम अपनी thinking कैसे और भी ज़्यादा positive करके, वो सब हासिल कर सकते हैं, जो हम चाहते हैं step 1, रोज सुभा 15 से 30 मिलट कोई positive article या book पढ़ना चुरू करिए फिर चाहे हो successful नों की biographies हो, self-help book हो, या कोई spiritual book, यह आप पर depend करता है कि आप क्या पढ़ना चाहते हैं और इसका फैदा यह होगा, कि जब आप अपनी दिन की शुरुआत एक सही mindset से करेंगे, तो फिर आपका पुरा दिन positivity से भरा हुआ जाएगा step 2, रोज कोई motivation video या audio program सुनना शुरू करिए, अब यहाँ motivation से मेरे मतलब यह नहीं है, कि आप दिन भर कोई भी video उठा के लगे रहिए, जैसे मैं आपको खुद का example देता हूँ, मैं रोज 10 से 15 minute कोई ऐसी video या podcast सुनता हूँ, जिससे मेरी understanding बढ़े, और author भी यही कहते हैं, हम जब भी कोई message अपने mind तक बार बार पहुँचाते हैं, तो हमारी thinking और mindset भी वैसा ही हो जाता है, तो दोस्तों यह थे वो दो step जो आपकी mental health के लिए बहुत जरूरी है, आगे बढ़ने से पहले मैं यह बात clear कर देना चाता हूँ, कि positive thinking मतलब यह नहीं है, कि आपके सारे स पर आसान नहीं होगा, लेकिन अगर आपको खुद में भरोसा और अपने सपनों को पाने की चाहत होगी, तो मेरे भाई इस दुनिया की कोई पावर तुम्हें रोक नहीं सकती, कि एडिया नमबर 3, turn your problem into opportunities, हमारी life में जब भी problem या setbacks आते हैं, तो हमारा reaction कैसा होता है, हम इसका बस negative side ही देखिए, या फिर आप इस बात का फायदा उठाईए, और ये देखिए कि ये problem आपको क्या सिखाना चाह रही है, example, author कभी personal development या motivation ये speaker बने में interested नहीं थे, जब तक उन्हें अपने law career में dissatisfaction नहीं मिला, जेफ कहते हैं, मुझे अब realize होता है, कि अगर मैं as a blessing थी, example, वाल डिजनी जो डिजनी कमपनी के founder और मिक्की मौस creator थे, वो पहले एक newspaper में as a cartoonist काम करते थे, और उन्हें वहां से ये कहके निकाल दिया गया, कि उन्हें lack of imagination और ideas की कमी है, अब अगर वाल डिजनी कूज दे newspaper company से नहीं निकाला जाता, तो शायद वो 22 Oscar winner cartoon series कभी नहीं बना पाते, तो दोस्तों अब आपके life में जब भी कोई problem आए, तो उस वक्त negativity के जाल में फसने के बजाए, आप ये देखिए कि आप उससे कैसे overcome कर सकते हैं, उससे क्या सीख सकते हैं, और अगर आपने अपना एक ऐसा attitude बना लिया, तो फिर आपको success achieve करने से कोई रो ऐखका बढ़ी है, जसस का सकते हैं, और आपको सकते हैं